प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
ओम नमः शिवाय। मैं हूं ज्योतिषाचार्य KM सिन्हा और एस्ट्रो तक के सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, आज हम बात करेंगे एक ऐसा टॉपिक जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग चल रहा है और कल शनि जयंती है। तो जब शनि जयंती पड़ रही है कल के दिन, दो वीडियो मैं इस पर बना रहा हूं। पहला पार्ट में मैं ये बताऊंगा कि इस दिन क्या-क्या करना चाहिए और जो दूसरा पार्ट होगा इसका प्रत्येक लगन या राशियों पर क्या प्रभाव होगा इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे अभी कि शनि जयंती जो 19 मई अर्थात कल के दिन सेलिब्रेट होगी, उसमें इसको सेलिब्रेट क्यों किया जाता है और इसमें पंचांग में क्या चीज़ देखा जाता है, किस प्रकार के इसमें राजयोग का निर्माण हो रहा है। तो इस बार की जो शनि जयंती पड़ रही है, वैसे प्रत्येक माह की प्रत्येक पंचांग में अगर आप देखिएगा तो प्रत्येक मास जब पड़ता है, ज्येष्ठ मास की बात किया जाए तो पंचांग के अकॉर्डिंग अगर आप देखिएगा तो प्रत्येक ज्येष्ठ मास की जो अमावस्या तिथि होती है उसको शनि जयंती कहा जाता है। तो ज्येष्ठ ऑलरेडी चल रहा है और अमावस्या तिथि कल है। इस समय तीन अद्भुत योग का निर्माण हो रहा है और इन तीनों अद्भुत योग के निर्माण के कारण कल का दिन जो रहेगा उन लोगों के लिए बहुत बेहतरीन रहेगा जो शनि से दंडित हो चुके हैं। ऐसे लोग जो करियर में अपनी ऊंचाइयों तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, ऐसे लोग जो काफ़ी मेहनत कर रहे हैं लेकिन उनका फल नहीं मिल रहा है, ऐसे लोगों के लिए कल का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। देखिए, कल सबसे पहले शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि में उपस्थित है और मूल त्रिकोण राशि में ये शश नाम का महापुरुष योग बना रहे हैं जो कि पंच महापुरुष में एक काउंट होता है। साथ में जो सूर्य की डिग्री होगी दो डिग्री का है और चंद्रमा जो रहेंगे कल नक्षत्र भी परिवर्तन परिवर्तन करेंगे और राशि भी परिवर्तन कर लेंगे। ये मेष राशि में रहेंगे और उसके बाद ये वृषभ में पहुंच जाएंगे। तो इसका जो पूरा असर पड़ेगा, गज केसरी योग का निर्माण भी होगा जो कि रात्रि नौ बजे तक गज केसरी योग का निर्माण पड़ेगा और इस योग के निर्माण के कारण जो है ये योग और अत्यधिक अच्छा हो जाएगा। सूर्य का लॉन्गिट्यूड और चंद्रमा का लॉन्गिट्यूड जब भी 53 डिग्री से 66 डिग्री के बीच में होता है तो शोभन योग का निर्माण होता है। तो कल शोभन योग भी बनेगा, गज केसरी योग का भी फॉर्मेशन होगा और शश योग का भी निर्माण होगा। इन तीनों ही शुभ योग का जो निर्माण हो रहा है, इस पे आप लोगों को क्या करना चाहिए, क्या उपाय करना चाहिए। देखिए, जब भी किसी का जन्मदिन होता है, जैसे सपोज कीजिए कि आपके मित्र का ही जन्मदिन है, तो आप प्यार से जाते हैं, उसको विश करते हैं।
अगर आपका कोई मित्र नहीं है लेकिन आपका कोई शत्रु भी अगर है, अगर आप उसको एक बार कॉल करके या वार्तालाप करके एक बार बर्थडे विश कर दीजिए तो भी वो अपनी सब चीज़ों को भुलाकर थोड़े दिन, थोड़ी देर के लिए उसको लगेगा मन में कि कुछ तो पॉजिटिव रहा। मतलब रिलेशन में जो कड़वाहट है, जयंती का मतलब ये होता है जन्मोत्सव, और शनि देव तो न्यायप्रिय होते हैं और न्याय देते हैं, कर्म के अनुसार देते हैं, ऐसे ही न्याय नहीं देते हैं। अगर आप मेहनती हैं, अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो आपको कर्म का प्रभाव भी देते हैं। तो शनि की जयंती पर अगर आप शनि भगवान को खुश करना चाहते हैं, क्योंकि ऐसे अच्छे योग का फॉर्मेशन हो रहा है, ऐसे अच्छे योग का फॉर्मेशन हो रहा है, इस योग में अगर आप शनिदेव की थोड़ी सी पूजा आराधना अगर आप कर देंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो तीन उपाय मैं कल बता रहा हूँ, आप लोगों को कर लेना चाहिए शनि जयंती के अवसर पे। और कुछ रेमेडीज़ के साथ साथ कुछ यहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस भी कल रहेंगे, उसको भी आपको नोट करना चाहिए। सबसे पहला उपाय है, क्योंकि योग बहुत अच्छा बन रहा है, शोभन योग, गजकेसरी योग और शश योग, ये तीनों ही अच्छे योग के निर्माण हो रहे हैं। तो प्रातः काल शनिदेव की आपको पूजा करनी चाहिए और शनिदेव भगवान से प्रार्थना करना चाहिए कि उन आपके कार्यों में किसी भी प्रकार की डिले हो रहे हैं, किसी प्रकार का न्याय आपको नहीं मिल पा रहा है, तो शनिदेव भगवान से आपको दिल से प्रार्थना करना चाहिए। आपको कोई मंत्र आता हो नहीं आता हो, लेकिन दिल से अगर आप प्रार्थना करते हैं तो शनिदेव भगवान उसको ज़रूर सुनेंगे।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
दूसरी बात है कि अगर आप बीज मंत्र का सहारा लेना चाहते हैं तो ओम प्रांग प्रिंग प्रोंग शनिश्चराय नमः का जाप कर सकते हैं, या ओम शं शं शनिश्चराय नमः का भी आप जाप कर सकते हैं। मैं फिर से बता देता हूँ, ओम शं शनिश्चराय नमः का भी जाप कर सकते हैं। इन दोनों का आप जाप कर सकते हैं, नहीं तो आप शनि का जो और भी मंत्र होते हैं, किसी भी मंत्र द्वारा शनिदेव को आप पूजा कर सकते हैं। लेकिन देखिए, मेरा ज्योतिष होकर मेरा ये मानना है कि एक दिन की पूजा क्यों करना है, जन्मदिन पर दिखावा क्यों करना है। श्रद्धा और विश्वास तो आपको हमेशा रखना चाहिए। आपको हमेशा जो पूजा पाठ है शनिदेव भगवान से अगर आप ये उपेक्षा रखते हैं कि वो आपको अच्छे, आपके कर्म का अच्छा फल देंगे, तो क्यों जन्मदिन पर ही करना है, नंबर वन। ये तो दिखावा हुआ ना कि भगवान को मैं पूजा कर रहा हूँ और उसके मुझे रिजल्ट मिल रहे हैं। इसलिए बेटर होगा कि शनिदेव की प्रतिदिन आप पूजा कीजिए, और शनिदेव की पूजा करने से शनिदेव थोड़ा शांत रहते हैं, आपके निगेटिव प्रभाव को कम कर देते हैं। ये जन्मोत्सव है, अच्छी बात है। और जन्मोत्सव में एक अच्छी बात क्या है कि ये जो तीनों योग बन रहे हैं, इस योग में अगर आप कोई भी काम करेंगे तो उसमें बड़ी अच्छा प्रभाव मिलेगा, जल्दी सुन लेंगे शनि भगवान। इसलिए कल का दिन महत्वपूर्ण है और जन्मदिन के अवसर पर, यानी शनि जी का जो जयंती है उसके अवसर पर शनिदेव की आराधना करनी चाहिए और बीज मंत्रों की, बीज मंत्रों का जाप भी करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपका कर्ज बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, आपके शत्रु समाप्त ही नहीं हो रहे हैं, तो आज के दिन जो है आप shani dev ko prasan karne के लिए अपने प्रतिबिंब को सरसों के तेल में देखिए और उसका दान कीजिए, छाया दान कीजिए। और बहुत अच्छा रहेगा कि काले रंग की वस्तुओं का दान कीजिए, काले रंग के अन्न का, जैसे तिल का अगर आप दान करते हैं इस समय तो बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपको शनि मंदिर जरूर जाना चाहिए कल के दिन और वहां पर जो है सरसों के तेल का दान जरूर करना चाहिए। प्रतिबिंब देख के करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन ज़रूरी नहीं कि शनि मंदिर हर जगह पर हो। जो मेरे, जो मैंने देखा रियल लाइफ में, जैसे जो लोग यूएसए में या विदेशों में रहते हैं वहाँ पर तो एक कंबाइंड मंदिर होता है, तो ऐसे लोग क्या करें? तो ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए कि पांच टाइप का अनाज आप ले लीजिए और पांच टाइप के अनाज को लेकर उसको मिक्स कर दीजिए, पूरा पीस दीजिए और उसके अंदर सरसों का तेल थोड़ा सा डाल करके पेस्ट बना लीजिए। और उस पेस्ट को बनाने के बाद आपको किसी खाली स्थान पर जहाँ पर लोग नहीं आते हैं या संगम हो, नदी हो या ओशन हो, उसके पास थोड़ा सा एक अमाउंट किसी डिस्पोजल बर्तन में रखकर वहाँ पर अगरबत्ती इत्यादि दिखा देते हैं तो आपके कर्ज खत्म होंगे, आपको ऋण से मुक्ति हो मिलेगी और काफ़ी अच्छा परिणाम यहाँ पर शनिदेव देंगे। और अगर कुछ नहीं होता है तो ओम शम शनिश्चराय नमः का भी अगर आप जाप करते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। तो इन प्रभाव को करने से शनिदेव खुश रहेंगे। लेकिन एक चीज मैं जाते जरूर बोलना चाहूंगा, शनिदेव कर्म प्रधान व्यक्ति हैं, शनिदेव कर्म के अनुसार फल देते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने केवल कल के दिन दिखावे के लिए अगर कैसे काम किया, सच्चे मन से कोई भी अगर आप काम करेंगे उसमें शनिदेव की कृपा जरूर बरसेगी। और शनिदेव डिले करने का कारण होते हैं, चीजों को डिले कर देते हैं। और जब ये अपने पर नीचता पर आ जाते हैं तब तो देखिए किस तरीके से जो राजा होता है रंक बन जाता है। और जब इनकी कृपा दृष्टि बढ़ती है तो उस समय ये जो रंक होते हैं वो भी राजा पहुंच बन जाते हैं। तो इसके बहुत सारे एग्जाम्पल मेरे पास हैं, लेकिन इस शनि जयंती पर आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो। एस्ट्रो तक के जितने भी दर्शक इस समय देख रहे हैं उन सभी को इन उपायों को कर लेना चाहिए। और एक बार पुनः शनि जयंती की आप सबको बहुत बहुत बधाई हो। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं ज्योतिषाचार्य KM सिन्हा। ओम नमः शिवाय।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।